हाय एंड हेलो एवरीवन तो बच्चों, मुझे इस वीडियो के माध्यम से आपको इन्फॉर्मेशन देना है और वो इन्फॉर्मेशन ये है कि अभी अभी NTA ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे एक पब्लिक नोटिस को पब्लिश किया है, जिसमें उन्होंने बताया है कि आप 21 अक्टूबर से लेकर 26 अक्टूबर रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक आप जो आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया था, उसमें आपने दो राउंड में फिल किया था, एक फ़र्स्ट फेज़ था, एक सेकंड फेज़ था। तो फर्स्ट फेज़ की कुछ इन्फॉर्मेशंस को आप एडिट कर सकते हैं, मतलब करेक्शन विंडो को ओपन किया है। और सेकंड सेट में जो आपने इन्फॉर्मेशन फिल फिल की है उनको भी आप करेक्ट कर सकते हैं। आप 26 अक्टूबर तक एक कर सकते हैं, रात में ग्यारह बज के पचास मिनट से पहले तक बच्चों। और इन्होंने साथ ही साथ ये भी बोला है कि तो जो आपका स्कोर कार्ड होगा, इसकी स्कैन कॉपी आपके मेल आईडी पर भेजने वाले हैं। इस बार आपको मेल करेंगे लोग स्कैन कॉपी आपके स्कोर कार्ड की। तो आप अपने ईमेल आईडी को कृपया कर बहुत सही से वहाँ पे डालें और उसको वेरीफाई ज़रूर कर लें। आप अपने खुद का ईमेल आईडी डालें, किसी और का ना डालें, इस चीज़ का ध्यान रखें। आप अपने ईमेल आईडी को अभी भी एडिट कर सकते हो और आप वही ईमेल आईडी डालें जो आप यूज़ करते हो, क्योंकि उस पर आपके स्कोर कार्ड की स्कैन कॉपी इस बार NTA भेजेगा। अब बात करते हैं रिजल्ट की, तो पता नहीं यार NTA वाले करना क्या चाह रहे हैं, नहीं पता, मैं कुछ नहीं बोल सकता। मतलब यार इससे अच्छा तो हमारा सीबीएसई था। NTA हमने इसलिए बनाया था कि NTA हर काम को टाइम पे करे, लेकिन एक भी काम टाइम पे नहीं हो रहा है जब से NTA आया है। इससे अच्छा तो हमारा सीबीएसई था, एटलीस्ट 28 से 30 दिन में हमको रिजल्ट दे देता था और कभी इतना परेशान नहीं करता था। एक ही सेट में हमसे एक ही बार में इन्फॉर्मेशन भी फिल करवाता था, एक ही बार में ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करवाता था, ये सब एक ही बार में होता था। यार इसने तो परेशान करके रख दिया है। पंद्रह दिन पहले आके बताता है कि तुम्हारा एक अगस्त को एग्जाम नहीं होगा। क्या क्या बोले अब, मतलब NTA के बारे में क्या बोले यार। इन्होंने इसलिए ये बॉडी बनाई थी कि हमारे नीट का एग्जाम सही समय पर सही तरीके से हो सके, लेकिन जब से आया है एक भी बार सही समय से हमारा एग्जाम नहीं हो रहा है, ना सही टाइम पे हो रहा है, ना सही तरीके से हो रहा है। इससे अच्छा तो यार सीबीएसई था। अब देखिए इन्होंने 26 अक्टूबर तक क्या किया है, करेक्शन विंडो को फिर ओपन कर दिया, मतलब रिजल्ट तो देने वाले हैं नहीं ये लोग 26 अक्टूबर तक। करना क्या चाहते हैं भाई ये लोग, 12 सितंबर को हमारा एग्जाम हो चुका है, ठीक है, 12 सितंबर से 12 अक्टूबर एक महीना ऑलरेडी हो चुका है, आज 21 अक्टूबर है, मतलब नौ दिन और हो चुके हैं, अभी छः दिन और रिजल्ट नहीं आने वाला है। मतलब ये डेढ़ महीने से भी ज़्यादा समय लेने वाले हमारे रिजल्ट को देने में। मतलब करना क्या चाहते हैं यार, बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है यार, मतलब परेशान करके रख दिया। फिर कब काउंसलिंग होगी, या फिर फिर से वही होगा काउंसलिंग, फिर वही पंद्रह जनवरी तीस जनवरी 2022 तक चलेगी, अगला सेशन फिर लेट होगा। मतलब बच्चे पढ़ें, बच्चे करें क्या कि काउंसलिंग करवाते रहें कि पढ़ाई करें कि होने वाला क्या है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। पता नहीं NTA क्या करना चाहता है, लेकिन जो भी है अब NTA कर रहा है, उसके हाथ में ही सब कुछ है, तो जो वो कहेगा वो करेगा, वो हमको करना पड़ेगा। ठीक है बच्चों, तो यही मुझे इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के माध्यम से देनी थी।